हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवेंथ की आपकी सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 28। डेट है आपकी 25 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट का चैप्टर है आपका राज्य शासन कैसे काम करता है। आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा देश भारत राज्यों का एक संघ है। इसमें 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। जैसा कि आप वर्कशीट में देख पा रहे होंगे कि हमारे देश को 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है। शासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए ये राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पुनः जिलों और अन्य क्षेत्रों में बांटे गए। उसके बाद हर एक राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को जिलों में और अन्य क्षेत्रों में बांट दिए जाते हैं। भारत के हर राज्य में एक विधानसभा है। विधानसभा के सदस्यों को विधायक कहा जाता है। उसके बाद हर एक राज्य की, जैसे राजस्थान है तो राजस्थान की अपनी विधानसभा होती है, मध्य प्रदेश की अपनी विधानसभा होती है, गुजरात की अपनी विधानसभा होती है और यहाँ के जो सदस्य होते हैं विधानसभा के, उसको हम विधायक कहते हैं। ठीक है, विधानसभा के सदस्य को हम विधायक कहते हैं। अब याद रखना, हर राज्य कई निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ है। उसके बाद राज्यों को निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है। उसके बाद हर एक निर्वाचन क्षेत्रों से, जैसे राज्य है तो राज्यों को कई सारे निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है और हर एक निर्वाचन क्षेत्र से जनता अपना प्रतिनिधि चुनती है। कैसे चुनती है? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से। 18 साल से प्लस के जितने भी लोग होते हैं, 18 साल से ऊपर के जितने भी लोग होते हैं, सभी को वोट देने का अधिकार होता है। आपने चुनाव के टाइम पे देखा होगा कि लोग वोट देने जाते हैं, तो जितने भी बड़े लोग होते हैं, 18 साल से ऊपर के जितने भी लोग होते हैं, सभी को वोट देने का अधिकार होता है और उसके द्वारा वो अपने प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं। ठीक है, जो विधानसभा का सदस्य यानी कि विधायक बन जाता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि विधायक जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो जो विधायक होते हैं वो किसके द्वारा चुने जाते हैं? जनता के द्वारा चुने जाते हैं। विधायक को इंग्लिश में एमएलए भी कहा जाता है। एमएलए की फुल फॉर्म होती है आपकी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। ठीक है, उसके बाद आपका बताया गया है कि आपने ध्यान दिया होगा चुनाव के टाइम पे कि चुनाव में जो लोग होते हैं वो अलग-अलग पार्टियों के नाम से खड़े होते हैं, जैसे कि आपकी BJP party, Congress party, Aam Aadmi party और इस तरह की और भी कई सारी पार्टियां होती हैं। इसीलिए ये विधायक अलग-अलग राजनीतिक दलों के होते हैं। जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में जीत जाते हैं, राज्य में उस दल को बहुमत में माना जाता है। तो जिस भी राजनीतिक दल के विधायक को आधे से ज़्यादा निर्वाचन क्षेत्रों में जीत हासिल होती है, ठीक है, उस दल को बहुमत में माना जाता है। जैसे किसी राज्य में 30 निर्वाचन क्षेत्र हैं तो किसी पार्टी को जीतने के लिए फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस, फिफ्टीन प्लस सीटों की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो उसको हम बहुमत में मानते हैं। उसके बाद है आपका कि राजनीतिक दल को सत्ता पक्ष और अन्य सभी को विपक्ष। जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटें मिले होंगी, जो बहुमत में होगा, उसे हम सत्ता पक्ष कहेंगे और बाकी जो पार्टियां होंगी जिन्हें जीत नहीं हासिल हुई उसे हम विपक्ष कहते हैं। चुनाव के बाद सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता का चुनाव करते हैं। उसके बाद जो पार्टी चुनी गई है उसके, उसके जो विधायक होंगे वो सत्ताधारी दल के विधायक अपने नेता का चुनाव करते हैं जो कि मुख्यमंत्री बनता है। ठीक है, तो विधायक अपने नेता का चुनाव करेंगे जो मुख्यमंत्री बनता है। इसके बाद मुख्यमंत्री मंत्रियों का चयन करते हैं। इसके बाद जो मुख्यमंत्री होंगे वो अपने मंत्रियों का, अलग-अलग जो मंत्री होते हैं जैसे शिक्षा मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, इन सब का चयन करेंगे। चुनाव के बाद राज्य का राज्यपाल जो होता है वो मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। मुख्यमंत्री तथा अन्य मंत्रियों का यह दायित्व है, यानी उनका यह कर्तव्य है, ये काम है कि वे शासन के विभिन्न विभागों या मंत्रालयों को चलाएं। उनके अलग-अलग कार्यालय होते हैं जैसे कि शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, पर्यावरण विभाग, तो उनको अपने अपने विभाग के अकॉर्डिंग काम करना होता है। कई बार किसी एक पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिल पाता, तब सत्ताधारी दल किसी एक पार्टी का ना होकर कई पार्टियों से मिलकर बनता है। तो कई बार क्या होता है कि किसी एक पार्टी को स्पष्ट रूप से बहुमत नहीं मिल पाता है, तब दो या दो से ज़्यादा की जो पार्टियां होती हैं वो मिलके सरकार बना लेती हैं। जब दो या दो से अधिक दल आपस में मिलकर सरकार बनाते हैं तो ऐसी सरकार को हम गठबंधन सरकार कहते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका राज्यपाल के बारे में बताया गया है कि राज्य का प्रमुख राज्यपाल कहलाता है। उसकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा यह सुनिश्चित करने के लिए की जाती है कि राज्य सरकार संविधान के नियमों अधिनियमों के अनुसार अपना कामकाज चलाए। तो जो राज्यपाल होता है वो इस बात की निगरानी रखता है कि जो उसका राज्य है उस उसमें जितने भी मंत्री हैं वो सब संविधान के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद है आपका, आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आपके निर्वाचन, आपके क्षेत्र का विधायक कौन है। तो यहाँ पे आपको अपने क्षेत्र के विधायक का नाम लिखना है। ठीक है, ये अलग-अलग बच्चों का अलग-अलग आंसर हो सकता है। उसके बाद सेकंड है आपका निर्वाचन क्षेत्र व प्रतिनिधि शब्दों का उपयोग करते हुए स्पष्ट कीजिए कि विधायक, विधायक कौन होता है और उसका चुनाव किस प्रकार होता है। जैसा कि हमने यहाँ पर पढ़ा था अभी, ठीक है, कि विधानसभा के सदस्यों को हम विधायक कहा जाता है और हर राज्य कई निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ है। हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है। कैसे चुनती है? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के द्वारा। ठीक है, जो विधानसभा का सदस्य यानी कि विधायक बन जाता है। तो ये आपके सेकंड का आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद है आपकी गतिविधि दी गई है जिसमें देखिए एक राज्य के विधानसभा चुनाव का परिणाम नीचे दिया गया है, परिणाम के आधार पर उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर किसी राज्य के चुनाव के परिणाम दिए गए हैं, आपके राजनीतिक दल का यहाँ पर नाम दिया गया है और चुने हुए सदस्यों की संख्या दी गई है। जैसे लोक अधिकार पार्टी में कितने सदस्य चुने गए? 43, जनता कल्याण दल में 16, अन्य दल में 3 और निर्दलीय में आपके 6। ठीक है, तो टोटल सीटें कितनी थी यहाँ पर? 68, जिसमें सबसे ज़्यादा सीट किसको मिली है? 43 लोक अधिकार पार्टी को मिली गई है। इसी के आधार पे आपको आंसर्स देने हैं। जैसे फर्स्ट है आपका, बताइए सरकार किस दल की और क्यों बनाई जाएगी। तो इसका आंसर हम आप क्या लिखेंगे? जो लोक अधिकार पार्टी है ना उसकी सरकार बनेगी, क्योंकि इसको सबसे ज़्यादा वोट मिले इसलिए।
फर्स्ट का आंसर आप यहाँ से लिखेंगे कि लोक अधिकार दल की सरकार बनेगी क्योंकि उन्हें आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में जीत हासिल हुई है, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपका दिया गया है कि कौन कौन से दल विपक्ष कहलाएंगे और क्यों। तो जिस पार्टी को जीत मिली है उसके बाद के जितने भी पार्टी हैं आपकी, जैसे जनता कल्याण दल, अन्य दल, निर्दलीय, ये सब विपक्ष कहलाएंगी, ठीक है। तो उसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे कि जनता कल्याण दल, अन्य दल, निर्दलीय विपक्षी पार्टी कहलाएंगे क्योंकि इन्हें आधे से भी कम निर्वाचन क्षेत्रों में बहुमत हासिल हुआ है, ठीक है। क्योंकि इन्हें बहुत कम जो बहुमत है वो हासिल हुआ है, इस वजह से इन्हें हम विपक्षी पार्टी कहेंगे। उसके बाद है मुख्यमंत्री व मंत्री किस दल के बनेंगे, तो इसका आंसर आप लिखेंगे, थर्ड का आंसर होगा लोक अधिकार पार्टी। जो हमारी लोक अधिकार पार्टी है, थर्ड इसका आंसर हो जाएगा कि लोक अधिकार पार्टी, इसके ही हमारे मुख्यमंत्री भी बनेंगे और मंत्री भी बनेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो बहुमत मिला है वो इसी पार्टी को मिला है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक गतिविधि दी गई है सेकंड की, कुछ राजनीतिक दलों के नाम पता लगाइए। तो अब इसमें बहुत सारी पार्टियों के नाम लिख सकते हैं, जैसे कि कांग्रेस लिख सकते हैं, बीजेपी लिख सकते हैं, आम आदमी पार्टी लिख सकते हैं, इस तरह की और भी कई सारे आप अपने अनुसार नाम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की छोटी सी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो।